हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका study service online coaching academy में। मैं स्वाति और आज हम बात करेंगे, अगर आप कर रहे हैं हिमाचल प्रदेश टीजीटी कमीशंस की तैयारी, तो इसके लिए जो है आपके लिए पॉलिटी जो सीरीज स्टार्ट हुई है, जो डेली आपकी जो है क्लास होती है, जिसमें हम जो है डेली डिस्कस करते हैं अपने पॉलिटी से रिलेटेड जो है कॉन्सेप्ट वाइज जो है क्वेश्चंस को। वैसे तो ये मिक्स सीरीज आपकी रहने वाली है, इससे आपको पता चलेगा कि आपकी जो प्रेपरेशन है वो किस लेवल पे पहुँची है। तो लास्ट तक जो है क्लास को जरूर देखें, इसी के बीच में जो आप बहुत सारी चीजें मैं आपको एक्स्ट्रा भी साथ में बताने वाली हूँ। चलिए तो देखते हैं आज के इस सेशंस को। सेशन में जो है फर्स्ट क्वेश्चन आपको विजिबल है। फर्स्ट क्वेश्चन की अगर मैं यहाँ पे बात करूँ, फर्स्ट क्वेश्चन हमारा related to the executive power of the union is vested से रिलेटेड है। In which of the ones of the below, यानी कि ये बात कर रहा है हमारे आ, कि आपकी जो एग्जीक्यूटिव पावर है उससे रिलेटेड जो है यहाँ पे बात की जा रही है। तो अगर हम यहाँ पे देखें अपने क्वेश्चंस को, तो यहाँ पे हमारे पास जो आंसर्स हमें दे रखे हैं, हमें क्या आंसर्स दे रखे हैं, हमें आंसर में दे रखा है prime minister, home minister, vice president और प्रेसिडेंट, कि आपके जो एग्जीक्यूटिव पावर है ऑफ द यूनियन, तो वो किसके पास जो है यहाँ इनमें से एक के पास होती है। तो यही यहाँ पे बात की गई है। तो यहाँ पे किसके पास होती है, हमें पता हमारे राष्ट्रपति के पास ये पावर्स होती है। इसके अलावा राष्ट्रपति के पास जो है, प्रेसिडेंट के पास कौन कौन सी पावर्स होती हैं, एग्जीक्यूटिव पावर है, लेजिस्लेटिव पावर्स होती है, मिलिट्री पावर्स होती है, फाइनेंशियल पावर्स होती है, मोस्ट इंपॉर्टेंट इमरजेंसी पावर भी होती है। इमरजेंसी पावर में जो है तीन तरह की पावर्स होती हैं, 352, 356 और थ्री फिफ्टी सॉरी 360। तीन तरह की इमरजेंसी पावर भी किसके पास होती है, प्रेसिडेंट के पास होती है। तो यहाँ पे जो राइट आंसर है एग्जीक्यूटिव पावर से रिलेटेड, वो आपका ऑप्शन नंबर डी यानी कि प्रेसिडेंट जो है आपका सही आंसर है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which one of the following article, इनमें से कौन सा ऐसा आर्टिकल है deal with the pardoning powers of the president, जो राष्ट्रपति की क्षमा वाली शक्ति से संबंधित है। वेरी इंपॉर्टेंट, सभी को पता है कि कौन सा है आर्टिकल 72 जो है उसमें राष्ट्रपति चाहे तो क्षमा दान कर सकता है। यहाँ तक कि जो म-, आप, अगर आपको किसी को फांसी होने वाली है, मृत्यु दंड है, तो उसको भी वो उम्र कैद में तब्दील कर सकता है, बदल सकता है। तो ये सिर्फ पावर किसके पास है, राष्ट्रपति के पास होती है। नेक्स्ट देखते हैं, The impeachment यानी कि जो महाभियोग है आपका, यहाँ पे क्वेश्चन चाहे इंग्लिश में लिखे हैं, मैं आपको हिंदी में भी एक्सप्लेन करूंगी। जो महाभियोग है आपका जो राष्ट्रपति पे लगाया जाता है, is carried by which one of the following, किसके द्वारा जो है वो लगाया जाता है इन पे, तो कहाँ पे, अ, जो है बोला जाता है कि इन पे महाभियोग लगाया जाना है। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो पार्लियामेंट में, संसद के किसी भी सदन में, ठीक है जी, संसद के किसी भी सदन में जो है इन पे महाभियोग लगाया जा सकता है। अब महाभियोग कब लगाया जाता है? तो महाभियोग लगाया जाता है जब राष्ट्रपति के द्वारा जो है वायलेशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन कर रखा हो, यानी कि संविधान की अगर राष्ट्रपति ने उल्लंघना की हो, तब जो है आर्टिकल, कौन से आर्टिकल के थ्रू जो है महाभियोग लगाया जाता है, 61 के तहत जो है महाभियोग लगाया जाएगा। और संसद के किसी भी सदन, चाहे लोकसभा हो चाहे आपका राज्यसभा हो, किसी में भी जो है महाभियोग आपका लगाया जा सकता है। लेकिन जरूरी है कि 1/3 मेंबर जो है उनके साइन होना जरूरी है तभी। और इस महाभियोग के दौरान जो है उनको 14 डेज बिफोर यानी कि 14 दिन पहले जो है नोटिस दिया जाता है। ठीक है जी, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास कि अगर आप टीजीटी कमीशन की तैयारी कर रहे हैं तो आप लक्ष्य बैच के साथ, बैच नंबर 2 के साथ जो है Study Service के ऑनलाइन कोचिंग को जो है ज्वाइन कर सकते हैं। 25 से हमारी क्लासेस स्टार्ट है। ज्योग्राफी आपका स्टार्ट हो रहा है और इंग्लिश पेपर 1 में स्टार्ट हो रहा है, पेपर 2 में ज्योग्राफी से आपकी स्टार्ट होंगी क्लासेस। 7591046600 जो है आपका यहाँ पे ऑफिशियल नंबर है Study Service का, आप इससे जो है हमारे से संपर्क कर सकते हैं और अपना बैच जो है डिस्काउंट में ले सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अच्छा, आर्टिकल दे रखा है, फिर से पूछा है कि ये आ-, कौन सा आर्टिकल जो है टेन्योर ऑफ प्रेसिडेंट से डील करता है, राष्ट्रपति के कार्यकाल से संबंधित है। तो ऑप्शन नंबर बी आर्टिकल 56। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। Which one of the following article deal with the impeachment of the president? तो मैंने अभी बताया आपको कि महाभियोग जो है वो कौन से आर्टिकल में लगता है हमारे पास यहाँ पे आर्टिकल 61 में, अनुच्छेद 61 में, और इसके बारे में बहुत सारी चीजें बता चुकी हूँ महाभियोग के बारे में आपको। ठीक है जी, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रेशर ग्रुप आर। तो प्रेशर ग्रुप की अगर हम बात करें तो ऑर्गेनाइजेशंस होती है, है ना, ये भी हमें पता है, हमने पिछली क्लास में भी देखा था जहां तक मुझे याद आ रहा है। Next, the pressure group tries to promote the interest their members ex, यहाँ पे मुझे लगता है अ, थोड़ा सा वर्ड में मिस्टेक की है, प्रेशर ग्रुप और तो यहाँ पे जो है जितने भी प्रेशर ग्रुप होते हैं वो किसके इंटरेस्ट को जो है प्रमोट करते हैं, ये कौन से मेंबर के इंटरेस्ट को प्रमोट करने का काम करते हैं। तो all of the above, executive भी, जुडिशरी भी, लेजिस्लेटिव भी। मुझे पता नहीं ऐसा क्यों लग रहा है कि कुछ चीजें ऐसी हैं जो शायद पिछले, अ, क्लास से मिल रही है, ऐसा तो नहीं कि टाइपिंग वाले ने जो है दोबारा से वही क्वेश्चंस, अ, जो है सेम कर दिए हों, पता नहीं मुझे ऐसा लग रहा है, बाकी देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following are known as pressure group? Trade unions या कास्ट ग्रुप, ट्राइबल ग्रुप्स या ऑल ऑफ the above. तो सारे ही होते हैं ना, ये हमें पता है।
नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट की अगर बात करें, which of the following is not a feature of a pressure group. तो कौन सी जो है वो प्रेशर ग्रुप की जो है वो फीचर्स नहीं है, तो फीचर्स जो है वो नहीं पूछा गया है। It tries to influence from the outside, या it membership is large, नहीं, अ एक्टिवली ज्वाइन पॉलिटिकल ग्रुप। तो यहाँ पे option number C is your right answer. Next question, which of the following is not a method used by the pressure group for achieving its object? तो इनमें से जो है कौन सा नहीं बोला गया है, not a method used by, कौन सा मेथड जो है वो प्रयोग नहीं किया जाता किसके लिए, प्रेशर ग्रुप के लिए। प्रेशर ग्रुप के द्वारा अचीविंग इट्स ऑब्जेक्ट, उसके उद्देश्यों को प्राप्त करने के लिए। Number one, it finances political parties. Number two, it organizes demonstrations. Third, it clearly aligns with a political party. Next, it tries to influence polity, policy makers. तो यहाँ पे सी ऑप्शन जो है वो आपका राइट है, ऑप्शन नंबर सी जो है वो बिल्कुल सही है। नेक्स्ट देखते हैं, When was the first parliamentary form on water conservation and the management, uh, constituted? तो कौन सी ऐसी फर्स्ट जो है पार्लियामेंट फॉर्म हुई है जिन्होंने वाटर कंजर्वेशन एंड मैनेजमेंट, uh, को जो लेकर के बात कर रखी है, uh, कब हुई थी, व्हेन पूछा गया है ना, तो 1950 में, 2005 में या 1970 में या 1985 में। तो यहाँ पे जो है 2005 में, ठीक है, कब हुई थी, 2005 में हुई थी। नेक्स्ट देखते हैं question number 12, when was the first parliamentary form on youth constituted? तो फर्स्ट पार्लियामेंट जो है वो कब फॉर्म की गई, 2010 में, 2008 में, 2006 में, 1985 में। तो ऑप्शन नंबर सी 2006 में जो है की गई थी। नेक्स्ट देखते हैं, When was the first parliamentary form of global warming and climate change constituted? तो ग्लोबल वार्मिंग और क्लाइमेट चेंजेस से जो है रिलेटेड फर्स्ट पार्लियामेंट जो है वो कब बनाएगी, कब बनाई गई थी ये आपकी 2008 में। थोड़ी डेट से याद रख लेना, कई बार ऐसे क्वेश्चंस आ जाते हैं एग्जाम में। नेक्स्ट है, when was the first parliamentary form of disaster management? देखो बहुत अच्छे क्वेश्चन आ रहे हैं, सारे ऐसे आ रहे हैं कि कब कब बनाएगी, है ना। तो यहाँ पे जो है 2011 में बनी थी ये डिजास्टर मैनेजमेंट, आपदा प्रबंधन से संबंधित। तो यहाँ पे इसके बाद one was the first parliamentary form on children constituted. तो चिल्ड्रन से रिलेटेड जो है वो कब बनाई गई थी यहाँ पे, तो यहाँ पे जो है 2006 में, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। Which of the following describes India as a secular state? किसमें बताया गया है कि इंडिया जो है वो सेकुलर स्टेट है, यानी कि धर्म निरपेक्ष राज्य है। किसमें बात की गई? सब जानते हैं किसमें बात की गई थी, हमारी प्रियम्बल के अंदर। किसमें बोला गया था? हमारी प्रिया, जो हमारी प्रस्तावना है उसमें ये बात बोली गई थी कि हमारी जो देश है वो कैसा होगा, सेकुलर स्टेट होगा, सेकुलरिज्म होगा। प्रियम्बल ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन में ये बात की गई है। ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल सही है इसके लिए। नेक्स्ट है the independence of judiciary in India constitution is taken from. तो इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी यानी कि स्वतंत्र जो न्यायपालिका की बात की गई है वो भारत के संविधान में कहाँ से ली गई है? तो यहाँ पे कहाँ से ली गई है? ब्रिटेन से ली गई है। ठीक है, ये भी हमने क्लास के अंदर पढ़ रखे हैं सारे questions. In a parliamentary form of government the real power of the state are vested in. अगर हम बात करें पार्लियामेंट्री फॉर्म की यानी कि संसद की अगर हम बात करते हैं तो government the real power of the state, कि सरकार की जो वास्तविक शक्ति है वो जो राज्य के अंदर वो किसके पास होती है? द प्रेसिडेंट या chief justice of supreme court या फिर council of minister headed by the prime minister या फिर पार्लियामेंट। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? Council of minister. ठीक है, किसके पास होते हैं? Council of minister. Next question है which of the following amendment act amended the preamble of the Indian constitution. तो संविधान में जो आपकी प्रस्तावना है, है ना, जो आपकी प्रस्तावना बनाई गई थी उसमें संविधान, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में कौन से संशोधन के द्वारा जो है प्रस्तावना में कितने टाइप जो संशोधन हुआ है या कितने जो है किसके द्वारा जो है संशोधन की यहाँ पे किया गया है प्रस्तावना में। तो अभी तक प्रस्तावना में एक ही संशोधन हुआ, फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट। ठीक है, सब जानते हैं, जिसमें तीन तरह की चीजों को जोड़ा गया था। कौन कौन सी चीजें जोड़ी गई है वो आपने मुझे कमेंट करके बतानी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है supreme court held that the preamble is not a part of the constitution. कि सुप्रीम कोर्ट जो है हेल्ड that the preamble, सब प्रियम्बल में जो है किसी भी तरह का उसको पार्ट नहीं बताया गया संविधान का। तो ये किस केस में आया देखने को हमें? सॉरी, सुप्रीम कोर्ट ने क्या स्टेटमेंट दी? सुप्रीम कोर्ट ने स्टेटमेंट दी कि जो आपकी प्रियम्बल है यानी कि प्रस्तावना है वो संविधान का भाग नहीं है। ये किस में बोला गया, कौन से केस में बोला गया? बेरूबारी में, Unnikrishnan versus union of India में, Minerva Mills versus the union of India and other state में, या सुनील भारता एंड दिल्ली गवर्नमेंट में। तो कौन से में बोला गया था ये आपने कमेंट करना है, कमेंट करके आपने इसका आंसर्स बताना है। तो I hope कि आज के क्वेश्चंस आपको अच्छे लगे होंगे और अगर आप भी टीजीटी कमीशन की तैयारी कर रहे हैं तो हमारे नए बैच के साथ आप जुड़ सकते हैं। अभी डिस्काउंट चल रहा है, डिस्काउंट में जो अपनी फी आप डिपॉजिट करवा सकते हैं, इंस्टॉलमेंट भी आप कर सकते हैं। तो ट्वेंटी फिफ्थ से जो है आपकी क्लासेस स्टार्ट होने जा रही हैं। इसके लिए आपको seven five nine one zero four 9104666600 पे जो है कॉल करनी होती है या फिर आपको व्हाट्सएप करना होता है, सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाती है। हमारी जो भी क्लासेस रहती है, हमारी क्लासेस में जो है आपको लाइव क्लासेस डेली रहेंगी मॉर्निंग और इवनिंग शेड्यूल में, और साथ में जो है आपको दी जाएगी इन्हीं लाइव की रिकॉर्डिंग भी देंगे कि वन ईयर तक आप इसे देख सकें। लाइव क्लासेस की ड्यूरेशन जो है फोर मंथ फिफ्टीन डेज रहेगी, जिसमें पूरा सिलेबस होगा आपका, पेपर वन भी होगा, पेपर टू भी होगा, दोनों ही होंगे पेपर। साथ ही साथ में आपके डेली टेस्ट होते हैं, डेली टेस्ट होंगे, प्लस आपका MOCK TEST जो है अलग से टेस्ट सीरीज भी रहने वाली है। पीडीएफ क्लासेस नोट्स दिए जाते हैं। तो ये सारी चीजें आपको हो चुकी होगी क्लियर अच्छे से। और आई होप आपको जो है ये डेली पॉलिटी वाला सेशन अच्छा लगता होगा। आप कमेंट करके जरूर बताएँ मुझे कि आपको ये कैसा लगता है, ताकि मुझे भी मोटिवेशन मिले आपको नेक्स्ट वीडियो बनाने के लिए। थैंक यू सो मच, मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में।